हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो स्टूडेंट आज मैं आप लोगों के लिए क्लास टेंथ की मैथ से एक्सरसाइज 4.4 का क्वेश्चन नंबर 2 डिस्कस करूंगा। ये क्वेश्चन quadratic equation चैप्टर से लिया गया है और आप बस इस video को ध्यान से देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे question number 2, find the values of k for each of the following quadratic equations so that they have two equal roots. First question, two x square plus k x plus three is equal to 0. Second question, k x under bracket x minus two plus six is equal to 0। तो ये क्वेश्चन है हमारे पास, इनको हमें सॉल्व करना है, k की वैल्यू फाइंड करनी है। क्वेश्चन बहुत ही इजी है। देखो कंडीशन दिया है they have two equal root. क्या कंडीशन दिया है? They have two equal root. भैया देखो टू इक्वल रूट का एक कंडीशन होता है, capital D is equal to B square minus four A C. ये हमारा डिटर्मिनेंट होता है कैपिटल डी, और इसका फार्मूला होता है B square minus four A C. देखो जब भी D is equal to 0 होगा तो हमें मिलेगा टू इक्वल roots. क्या मिलेगा? Two equal roots. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि B square minus four A C is equal to 0, ये वाला फार्मूला अप्लाई करना है और हमें इस पे रख देना है, k की वैल्यू मिल जाएगी। क्लियर? यानी कि जब भी बोले टू इक्वल roots तो आपको ये फार्मूला अप्लाई करना है, B square minus four A C is equal to 0। ठीक है, क्या अप्लाई करना है? B square minus four A C is equal to 0। Clear? तो चलो फिर सॉल्व करते हैं। सो, हमारा सॉल्यूशन 2 का फर्स्ट क्वेश्चन है, we have two x square plus k x plus three is equal to 0। अब यहां पर देखो a की वैल्यू क्या है, a is equal to 2, b is equal to k and c is equal to 3। According to condition v square minus four A C is equal to 0, v की वैल्यू है k, means k square minus 4 into a is equal to 2, c is equal to 3 is equal to 0। तो यहां से क्या हो जाएगा, देखो k square minus four to जा एट, एट थ्री जा twenty four, minus twenty four is equal to 0। देखो अगर k की वैल्यू फाइंड करनी है तो माइनस ट्वेंटी फोर इधर है, उधर जाके प्लस हो जाएगा, means k square is equal to 24।
अब अगर आपको k की वैल्यू फाइंड करनी है तो इधर से स्क्वायर हटा के उधर रूट लगाना पड़ेगा, यानी कि k is equal to square root twenty four. अब देखो 24 का स्क्वायर रूट कैसे फाइंड करेंगे, तो 24 का square root prime factorization method से फाइंड करेंगे। टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री। देखो एक के पेयर बन रहे हैं तो ये स्क्वायर रूट 24 की वैल्यू आ जाएगी टू स्क्वायर रूट सिक्स। कितना आ जाएगा? टू स्क्वायर रूट सिक्स आ जाएगा। तो यहाँ पर ऐड कर देंगे k is equal to two square root six. अब अगर कोई भी वैल्यू स्क्वायर रूट में होती है, जब उसका स्क्वायर रूट लेते हैं तो वैल्यू प्लस माइनस में आती है। किसमें आती है? प्लस माइनस में, यानी कि k is equal to plus minus two square root six. तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। अब हम अगला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में सॉल्यूशन टू सेकेंड, यहां से देखो सबसे पहले आपको इसको ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई कराना पड़ेगा। We have kx into x minus two plus six is equal to zero. इस केस में क्या करना होगा कि थोड़ा सा आपको इसको अंदर मल्टीप्लाई करना होगा। तो देखो ये जब अंदर मल्टीप्लाई होगा तो पहले हो जाएगा k x square minus two k x plus six is equal to zero. ठीक है, ये हो जाएगा यहाँ पर। अब यहां से देखो जो ए बी सी की वैल्यू हो गई, a is equal to k, b is equal to minus two k, c is equal to six. ये हमारे हो गए ए बी सी की वैल्यू। ठीक है, ये ए की वैल्यू, ये बी की वैल्यू और ये सी की वैल्यू। अब इसको रखेंगे, है ना, यूजिंग कंडीशन। तो जब कंडीशन यूज करेंगे b square minus four a c is equal to zero, तो यहाँ पर वैल्यूज को पुट करेंगे। बी की वैल्यू हमारे पास माइनस टू के, उसको ब्रैकेट में रखेंगे, whole square minus four into k into six is equal to zero. Minus देखो माइनस का अगर स्क्वायर होता है तो वो वैल्यू प्लस में आती है, यानी कि माइनस टू का square four, k square, okay, four six जा twenty four minus twenty four k is equal to zero. यहां से हम फोर और के को कॉमन कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? फोर और के को कॉमन कर सकते हैं। देखो फोर यहाँ पर है और ये फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, तो फोर के को कॉमन कर सकते हैं। यहां से जब फोर के को कॉमन करेंगे तो ये देखो के स्क्वायर है, केवल के बचेगा, और ये देखो माइनस साइन है, माइनस साइन बचेगा, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर तो सिक्स आ जाएगा और के बाहर निकल गया तो ऐसे ही रहेगा इज इक्वल टू जीरो। ठीक है, अब देखो यह एक फैक्टर बनेगा, मैं फिर से बता देता हूं, जैसे कि ये फोर के है, मान लो एक ब्रैकेट में है और k माइनस सिक्स एक ब्रैकेट में है, तो देखो एक फैक्टर ये बन जाएगा और एक फैक्टर ये बन जाएगा, यानी एक फैक्टर हुआ फोर के और एक फैक्टर हुआ k माइनस सिक्स। क्या हुआ, k माइनस सिक्स। तो जब इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो के इक्वल है तो एक बार फोर के जो होगा वो जीरो के इक्वल हो जाएगा। जब फोर के जीरो होगा तो ये होगा k is equal to zero by four, और जीरो बाई फोर करोगे यानी कि जीरो में किसी भी नंबर से डिवाइड करोगे तो आंसर जीरो आ जाएगा, यानी आंसर आपको मिलेगा k का जीरो। क्या मिलेगा, जीरो। तो इतना बड़ा नहीं करते, हमें पता है, तो डायरेक्ट क्या आ जाएगा, डायरेक्ट आ जाएगा k is equal to zero, means four k is equal to zero, k is equal to zero. And ये जब k माइनस सिक्स है इसको जब जीरो के इक्वल करेंगे तो माइनस सिक्स उधर जाएगा, प्लस सिक्स हो जाएगा, तो k is equal to क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। तो यहाँ पर देखो k की वैल्यू आ जाएगी ये k is equal to zero, एक आ जाएगी k is equal to six. कितनी आ जाएगी, k is equal to six. तो ये हमारा आंसर हो गया। फर्स्ट वाले क्वेश्चन में k की वैल्यू आएगी plus minus two square root six, और इसमें आ जाएगा दूसरे वाले में एक बार k की वैल्यू जीरो और फिर k की वैल्यू सिक्स। तो ये दोनों हमारे आंसर हो गए इस video में। आप चाहो तो इन्हें राइट डाउन कर लो या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए thank you class.